नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे खरपतवार नाशक जो कि मेरा इकहत्तर के नाम से आती है। यह एक प्रकार का सिस्टमेटिक खरपतवार नाशी है। किसान भाइयों, आज हम इसके बारे में बात करेंगे, आपको बताएँगे कि यह किस प्रकार से काम करती है और इसकी मात्रा क्या है और इसको कहाँ पर डालना चाहिए। किसान भाइयों, आप जैसा कि जानते हैं कि जो खरपतवार होते हैं वह बिन बोए ही अनैच्छिक रूप से आपकी जो खाली खेत पड़े रहते हैं उनमें जिनमें निराई गुड़ाई नहीं होती है, कोई फसल नहीं लगाई जाती है, स्वतः ही ये खरपतवार उगाते हैं। तो इनकी रोकथाम आप कैसे कर सकते हैं और इनको जड़ से कैसे ख़त्म कर सकते हैं। किसान भाइयों, ये इन खरपतवारों को आप नष्ट करने के लिए सबसे पहले आप मेरा इकहत्तर, जिस पर एक्सल मेरा इकहत्तर लिखा होता है, पहले ये Excel crop science private limited company की आती थी, अब इस पर सुमिटोमो केमिकल्स लिमिटेड लिखा होता है किसान भाइयों, क्योंकि ये कंपनी ये ब्रांड कंपनी का बिक चुका है और मेरा सुमिटोमो केमिकल्स लिमिटेड कंपनी ने इसे खरीद लिया है, इसलिए एक्सल मेरा इकहत्तर लिखा होता है, इस पैकेट का नाम है और ये सुमिटोमो केमिकल्स लिमिटेड कंपनी की आती है। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसमें चौड़ी पत्ती वाले, सकरी पत्ती वाले जो भी खरपतवार नासी हैं, बारहमासी खरपतवार नासी हैं या किसी भी प्रकार के खरपतवार हैं, उनको नष्ट करने के लिए आप मेरा इकहत्तर का प्रयोग कर सकते हैं। मेरा इकहत्तर में जो टेक्निकल पाया जाता है उसका नाम Glyfosate-71% डब्ल्यू जी होता है। ये दानेदार फॉर्म में आती है और 100 ग्राम का पैकेट आता है। किसान भाइयों, 100 ग्राम का पैकेट 15 लीटर पानी के लिए पर्याप्त होता है। आप इसका घोल बनाकर जो भी खरपतवार नासी हैं, जो भी खरपतवार हैं आपके खेतों में, चाहे एक साल से पुराने हैं, दो साल से पुराने हैं या अभी नए नए उग कर आए हैं, आप उसमें अपने खड़ी खरपतवार, इनके खरपतवारों पर छिड़काव कर सकते हैं। ये आप ज़रूर ध्यान रखें कि किसी भी फसल में इसका छिड़काव नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह एक सिस्टमेटिक हर्बिसाइड होता है। क्योंकि फसल पर आप करेंगे इसका छिड़काव तो फसल भी नष्ट हो जाएगी। किसान भाइयों, जहां खेत खाली पड़ा हो, कोई फसल न लगी हो, आपको अगली फसल बोना है और खरपतवार इतने सघन हैं कि आप आसानी से उसकी जुताई गुड़ाई नहीं कर सकते हैं, उसको अगली फसल के लिए आप तैयार नहीं कर पाते हैं, तब इसका प्रयोग किया जाता है। किसान भाइयों किसान भाइयों मेरा इकहत्तर जो कि Glyfosate-71% 100 ग्राम की एक पैकेट 15 लीटर पानी के लिए पर्याप्त होती है। 15 लीटर पानी में घोल बनाकर आप इसका छिड़काव करें।
उन खरपतवारों पर छिड़काव करें जो एक साल, दो साल या अभी नए नए उगे हुए हैं। तो ये खरपतवार चाहे चौड़ी पत्ती के हों, चाहे सकड़ी पत्ती के हों, ये पंद्रह दिनों के, दस से पंद्रह दिनों के अंदर पूरी तरह से जल जाएँगे, सूख जाएँगे और आपके खेत अगली फ़सल के लिए तैयार होने लगेगी, जिससे आप आसानी से जुताई कर सकते हैं बड़ी आसानी से। और अगली फ़सल के लिए इसको खरपतवार रहित खेत तैयार कर सकते हैं। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसको आप एक टंकी जो दिखाई दे रही है, यह टंकी पंद्रह लीटर की होती है। इसे मशीन भी बोलते हैं, स्प्रे पंप इसको बोलते हैं। ये मेरा इकहत्तर का पैकेट है और इसको अभी हम घोल कर आपको बताएँगे कि कैसे खोल कर और घोला जाता है। इसके साथ एक पंपलेट भी होता है। यदि आपको जानकारी ज़्यादा चाहिए तो इसका जो पंपलेट होता है उसको आप पढ़ लें, ध्यान से, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे किसान भाइयों तो इसमें सारी जानकारी लिखी होती है। और ये एक प्रकार का सिलेक्टिव हर्बिसाइड है, ये एक प्रकार का सिस्टमेटिक हर्बिसाइड है, इसलिए ये पौधे की ऊपरी के ऊपरी भाग के साथ साथ जड़ को भी नष्ट कर देता है और सारी घासें सूख जाती हैं। तो आप यदि आपके खाली खेत में जो पड़े हुए हैं जिनमें अधिक खरपतवार जम आए हैं और इनका आसानी से जुताई नहीं कर सकते हैं आप, तो इसके लिए आप मेरा इकहत्तर का प्रयोग कर सकते हैं। इसका जो टेक्निकल नेम होता है ग्लाइफोसेट इकहत्तर परसेंट। किसान भाइयों, मेरा इकहत्तर जो है ये सुमिटोमो केमिकल लिमिटेड कंपनी का इस समय आ रहा है। आप 100 ग्राम पैकेट लाकर बड़ी आसानी से इसका घोल बनाकर 15 लीटर पानी में स्प्रे कर सकते हैं। ये आप ध्यान रखें किसान भाइयों कि इसका स्प्रे करने से आप 15 से 20 दिन तक इसमें किसी भी फसल की बुआई ना करें। धन्यवाद किसान भाइयों।